एलो नमस्कार स्वागत है आप सबका मॉम्स स्टूडियो में उमीद करती हूँ कि आप सब लोग एकदम ठीक चाक होंगे मजे में होंगे यह अपने अपने घर में सुरक्षित होंगे ममी सो बनाए प्योर काठ्या वाड़ी प्योर काठ्या वाड़ी मनिश नभाव है मासू नाकेस है सिंगदाना, जीरू, लाल मिर्च, अल्दी पाउडर थोड़ा सा सॉल्ट शुगर अठ्या वाड़ी डिशो और शुगर ना होवेसा तो पॉसिबल नहीं है और इसको अच्छे से पीस लेंगे तो इसमें और जो मसाला हमने पीसा था वो डाला है और थोड़ा अंदाज इसे चनी का आटा डाला है या बेसन और अच्छे से मिक्स करने ना है थोड़ा ओयल डाला है तो यह हमारा स्टफिंग बनके रेडी है धन्या पती हो तो आप धन्या बती भी डाल सकते हैं यह बैंगन को ऐसे काट दिया है छोटे वाले बैंगन को और उसमें यह जो मसाला है वो अम अभी स्टफ करेंगे और यहां पर बन रही है यह ए आलू को एसे सब्सक्राइब नमक और दूसरे जो नॉमल मसाले हैं हमारे उससे हम मैरिनेट करके रख देंगे थोड़ी देर के लिए और अभी सारा मसाला ममी आलू में मिक्स कर रही है अगर आप चाहे तो एविन आप एविन आनियन आते हैं छोटे वाले उसको भी स्टाफिंग से फिल कर सकते हैं और टमाटर काटके लगा रही है और उसके बाद हम लोग राई जीरे का तड़का लगाएंगे और तड़के के लिए ओल लिया है इसमें थोड़ा ज्यादा ओल लगेगा तो दो या तूट टेबल स्पून जितना ओल जाएगा राई जाएगी और जीरा जाएगा थोड़ी सी अगर आपके पास अनियन है तो आप अनियन भी इसमें डाल सकते हैं अगर आपके पास छोटे वाले आलू मिल जाए तो भी आप अनियन की तरह फिल करके यूज कर सकते हैं मगर मसकत में चोटे वाले जो आलू रहते हैं या आनियन रहते हैं वो इतने आईजिली अविलेबल नहीं होते हैं तो यह एक वे हैं जिससे ममी बनाती है बस अभी एक एक बैंगन को ऐसे ही छोड़के पानी डालके ढखके रग देंगे उसको बार बाल हिलाना नहीं है सिर तो बस अभी इसको डखके हम लोग छोड़ देंगे वो अपने आप को खोता रहेगा और इसको ज्यादा मिक्स नहीं करना है वनना सारा जो है वो तूट जाएगा तो हलके हलके आतों से ही मिक्स करना है एंड स्लो फ्लेम पे को खोते देना है खि curly को जाएगा है तोँ आते है वो थे सका झा जोख कि अढ़खा हैला मिक्स के शाष्पी को है हैलना तो ह। झाल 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 यह जो बैटर हमने बचा हुआ था उसका हम लोग बना रहे हैं लाइव धोकला इसमें ना इनो डाला है ना सोडा डाली है कुछ भी नहीं राइजिंग एजन कुछ भी नहीं है फिर भी यह बहुत टेस्टी लगते हैं इसमें से अधरक मिर्च और धनिया पत्री को अच्छे स हल्दी बस परसे लाल मिर्च और यह गर्मा गरम तेल के साथ खाने में बहुत मज़ा आता है मंगफली का तेल हो तो बहुत रिस्टी लगता है यह यह अमदाबाद राजकोर साइट में आपको लाइव ढोखले का बहुत सारी स्ट्रीट फूट मिलेगा तो बस ऐसे ही बनाते हैं अलग-अलग फ्लेवर्स के फ्लेवर्स हो मिलते हैं अभी चाइनिस फ्लेवर इटालि नहीं कर सकता और यहां पर हम लोग बना रहे हैं पाफ पेस्ट्री इसली पाफ पेस्ट्री स्क्वेर्स मिलते हैं रोल्स भी मिलते हैं इसली मार्केट में अविलेबल है तो बहुत ही टेस्टी अन्फटा-फट से बन जाता है यह और उसके लिए मैंने आलो बॉयल करके अन्या पती एक आफे बेला आओ ने ताम करा वाला जो और हमारा मिक्शर बनके तैयार प्राओ बनके अन्या जोड से लिए 3...2.. वीडियो ब्रॉक्स लूए लुक्स वोग्स चाने लोक बयाद दो बयाद दो लेंद लोक्स वागोगाँ वागोग वागोगाँ अरे what अपीर बॉक्स Oh! Ohhhh कर दो कर दो कर दो कि यह देखिए हमारे यम्मी से टेस्टी से पफ बनके तयार है बहुत टेस्टी बनते हैं और एकदम बाहर जैसा टेस्ट आता है यह मस्ट ट्राइ है और उपर से एकदम क्रिस्पी अंदर से एकदम सॉफ्ट फिलिंग आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं या चीज डाल दीजिए या न्यूटिला डाल दीजिए पनील कुछ भी और यहां पर अभी मैं बना रही हूँ खारी बिस्किट जो चाई के साथ खाया जाते हैं मेरे पास जो मैंने आपको पफशिट्स बताई थी वो रखी हुई थी तो उसको काटके उपर दूद लगा के यह रोस्टर जीरा उपर डाल के अब मैं बेक कर दूँगी एन हमारी यम्मी सी खारे बिस्किट बनके तयार हो जाएगे सुबा के नाश्टे के लिए यह देखिए हमारी खारे बिस्किट बनके तयार है पॉफेक्ट के साथ खाने में बहुत मज़ा आता है तो अगर आपके पास पॉफ शीट्स है तो सिफ काट के लगा दीजे इसे काट दीजिए ऊपर थोड़ा सा दूद्स अगर आपको जीरा डालना है जीरा अज्वाइन अज्वाइन वह अपर लगा दीजे एंदेन बेक करना है एकदम 100 डिग्रीज पे बेक करना है एंदेन उसके बाद लास्ट में थोड़ा फास्ट करना है तो ग्यू दे कलर यह हैं बच्पण की कुछ यादें यह देखिए इंबली नमक और लेड चली पाउडर स्कूल के बाहद मिला करते थे एंड इविन बाजार में भी असा थैले लगा के बैठा करते थे फुल ऑफ बिटामिन सी नैच्रल बिटामिन सी और बच्चे बहुत खाते थे तो आज पापा लेकर आया है अगर व्लॉग पसंद आया हो दें लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिलकुल मत बुलेगा शेर विट यूर फ्रेंज और फैमिली और मिलती हूँ मैं आपको अगले वीडियो में अगली रसेपीस के साथ तिल देन बब बाई सी यू और नमशकार क्रूपल क्रूप долларов क्रूप खवलंके साथ क्रूप di यूर्चe क्रूप आपको अगल